नमस्कार। Dopahar Samachar में आपका स्वागत है। जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में सुरक्षा बलों ने कार बम विस्फोट का एक बड़ा प्रयास विफल किया। झारखंड में पुलिस के साथ मुठभेड़ में तीन कट्टर नक्सली मारे गए। प्रधानमंत्री किसान योजना के अंतर्गत पिछले दो महीनों में साढ़े नौ करोड़ से अधिक किसानों को उन्नीस हजार करोड़ रुपए वितरित किए गए। वंदे भारत मिशन के तहत फंसे भारतीयों को सड़क मार्ग से निकालने का काम शुरू। बांग्लादेश से करीब 230 भारतीय स्वदेश रवाना। और राजस्थान, पंजाब, गुजरात और मध्य प्रदेश में टिड्डी रोकथाम अभियान तेज किया गया। समाचार में अपने सहयोगी मुकेश कुमार के साथ मैं विमलेंदु पांडे। सुरक्षा बलों ने आज जम्मू कश्मीर में कार बम विस्फोट करने के प्रयास को विफल कर दिया। पुलिस महानिरीक्षक विजय कुमार ने इस सफलता के लिए सुरक्षा बलों को बधाई दी है। उन्होंने बताया कि पुलवामा पुलिस को कल खुफिया सूत्रों से जानकारी मिली थी कि एक आतंकवादी विस्फोटकों से भरी कार को लेकर घूम रहा है। इस कार में लगभग 45 किलोग्राम आधुनिक विस्फोटक था।
पुलवामा पुलिस ने आर्मी, सीआरपीएफ और एसओजी पार्टी का डिफरेंट नाका लगाया और आए गुण में जब उस उसी गाड़ी में जिसका खबर था, जब नाका पार्टी के पास आया तो हमारे फोर्स फोर्स ने वार्निंग फायर दिया। वार्निंग फायर करने के बावजूद मिलिटेंट गाड़ी घुमा के वहां से भागा। अगला नाका पार्टी भी उस पर वार्निंग फायरिंग किया, मिलिटेंट गाड़ी को छोड़ के वहां से भाग गया, जिसको एक्सपेक्टेड कर रहे थे हम लोग। और आज मॉर्निंग में अपना बीटीएस पॉइंट गया, जब उसने देखा कि इसमें आईडी एक्सप्लोसिव लोडेड व्हीकल है तो उसमें आर्मी, सीआरपी, पुलिस की टीम जाके उसको पूरे टेक्निकल ढंग से इसको डिफ्यूज किया।
सेना, जम्मू कश्मीर पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के संयुक्त अभियान में इस कार को नष्ट कर दिया गया। झारखंड में पश्चिमी सिंहभूम जिले के मनमारू जंगल और केंताई पहाड़ियों में पुलिस के साथ हो रही मुठभेड़ में तीन कट्टर नक्सली मारे गए हैं। ये नक्सली People's Liberation Front of India के थे। गंभीर रूप से घायल एक नक्सली को गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पहले कल क्षेत्रीय कमांडर सहित दो नक्सलियों को सिमडेगा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। सिमडेगा के पुलिस अधीक्षक संजय कुमार ने संवाददाताओं को बताया कि गिरफ्तार कमांडर से इंसास राइफल बरामद की गई। इन नक्सलियों पर दो लाख रुपए का इनाम था। अरुणाचल प्रदेश में सुरक्षा बलों ने कल चांगलांग जिले के मियाओ बम आरक्षित जंगल में एनएससीएन आइजैक मुइवा गुट के ठिकाने का पता लगाया। खराब मौसम और दुर्गम इलाके में चलाए गए अभियान में सुरक्षा बलों ने हथियार, गोला बारूद और अन्य युद्धक सामग्री बरामद की। इलाके में इस गुट की जानकारी मिलने पर सेना और राज्य पुलिस ने संयुक्त अभियान चलाया।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत पिछले दो महीनों में नौ करोड़ सड़सठ लाख किसानों को लाभ हुआ है। इसके लिए उन्नीस हजार करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। सरकार ने कहा है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत लगभग चार लाख सत्तावन हजार मीट्रिक टन दालें राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को भेजी गई हैं। इनमें से एक लाख अठहत्तर हजार मीट्रिक टन दालें तेरह करोड़ चालीस लाख लाभार्थियों को वितरित कर दी गईं। सरकार ने घोषणा की है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत सभी कार्डधारक लाभार्थियों को एक किलोग्राम प्रति माह की दर से तीन महीने के लिए मुफ्त दालें एक लाख सत्तर हजार लोगों के बीच वितरित की जाएंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऊर्जा क्षेत्र की वित्तीय स्थिति में सुधार और इसकी कार्यकुशलता बढ़ाते समय उपभोक्ताओं की संतुष्टि पर जोर दिया है। प्रधानमंत्री ने कल शाम बिजली मंत्रालय तथा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के कार्यों की समीक्षा की। बैठक में ऊर्जा क्षेत्र की समस्याओं के निवारण के लिए शुल्क नीति और बिजली संशोधन विधेयक 2020 सहित नीतिगत पहलुओं पर विचार विमर्श हुआ। श्री मोदी ने विभिन्न प्रदेशों में बिजली क्षेत्र की समस्याओं, विशेषकर बिजली वितरण की ओर ध्यान दिलाया। श्री मोदी ने बिजली मंत्रालय से सुनिश्चित करने को कहा है कि बिजली वितरण कंपनियों को समय समय पर अपने कार्य प्रदर्शन की जानकारी देनी चाहिए ताकि लोगों को पता चल सके कि दूसरे राज्यों की तुलना में उनके यहां कंपनियां कैसा कार्य कर रही हैं। उन्होंने कृषि क्षेत्र की संपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला के लिए समग्र दृष्टिकोण अपनाने पर जोर दिया, जिसमें सौर जल पंप और विकेंद्रीकृत सौर शीत भंडारण शामिल हैं। प्रधानमंत्री ने छतों पर सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए नई तकनीक की जरूरत पर भी बल दिया। उन्होंने कहा कि हर राज्य में कम से कम एक शहर छत पर सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए पूरी तरह सुसज्जित होना चाहिए। श्री मोदी ने कार्बन रहित लद्दाख योजना में तेजी लाने और सौर तथा पवन ऊर्जा का इस्तेमाल करते हुए तटीय इलाकों में पीने का पानी उपलब्ध कराने की जरूरत पर भी जोर दिया।
वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की बाईसवीं बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए आज नई दिल्ली में शुरू हुई। इस बैठक में कोविड 19 के परिप्रेक्ष्य में वित्तीय स्थिरता बनाए रखने से संबंधित उपायों की समीक्षा की जा रही है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन इस बैठक की अध्यक्षता कर रही हैं। देश में कोरोना से संक्रमित सड़सठ हजार छह सौ बावन लोग स्वस्थ हुए हैं। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार स्वस्थ होने वालों की दर बयालीस दशमलव सात पांच प्रतिशत हो गई है। पिछले 24 घंटों में कोविड 19 के तीन हजार दो सौ छियासठ रोगी ठीक हुए हैं और छह हजार पांच सौ छियासठ नए मामले सामने आए हैं। देश में कोविड 19 के मामलों की संख्या एक लाख अट्ठावन हजार तीन सौ तैंतीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटों में एक सौ चौरानवे लोगों की मृत्यु हुई और देश भर में मृतकों की संख्या चार हजार पांच सौ इकतीस हो गई है।
भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने कहा है कि पिछले 24 घंटों में कुल एक लाख उन्नीस हजार नौ सौ छिहत्तर नमूनों की कोविड 19 जांच की गई। देश में अब तक तैंतीस लाख बासठ हजार एक सौ छत्तीस नमूनों की जांच की जा चुकी है। देश में अब तक कुल 632 प्रयोगशालाओं में कोविड 19 जांच की जा रही है। इनमें चार सौ उनतालीस सरकारी और एक सौ तिरानवे प्राइवेट प्रयोगशालाएं हैं।
स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में लॉकडाउन लागू करने के कई फायदे हुए हैं। सबसे बड़ा फायदा ये हुआ है कि इसने कोरोना वायरस संक्रमण के फैलाव की दर को कम कर दिया है। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अनुसार पूर्णबंदी लागू करने से मौत और संक्रमण के फैलाव को रोका जा सका है। आरोग्य सेतु ऐप के रूप में महामारी से पीड़ित लोगों के संपर्क में आए व्यक्तियों पर नजर रखने की प्रणाली सुदृढ़ हुई है। देश में 900 से अधिक कोविड अस्पताल बनाए गए हैं, जिनमें एक लाख अट्ठावन हजार से अधिक आइसोलेशन बेड, बीस हजार से अधिक आईसीयू बेड और करीब सत्तर हजार ऑक्सीजन की सुविधा वाले बिस्तर उपलब्ध हैं। केंद्र ने राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को एक करोड़ तेरह लाख एन नाइन्टी फाइव मास्क और करीब नब्बे लाख व्यक्तिगत सुरक्षा किट पीपीई उपलब्ध कराए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि भारत में कोविड 19 महामारी की मृत्यु दर दो दशमलव आठ छह प्रतिशत है, जबकि विश्व स्तर पर इसकी औसत दर छह दशमलव तीन छह प्रतिशत है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को सलाह दी है कि वे कोरोना महामारी के दौरान माताओं और बच्चों का स्वास्थ्य सुनिश्चित करने के लिए रोकथाम क्षेत्र में कैल्शियम, जीवन रक्षक घोल, जिंक, गर्भ निरोधक और आयरन की गोलियों जैसी आवश्यक वस्तुओं की होम डिलीवरी की व्यवस्था करें। स्वास्थ्य मंत्रालय ने व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण के महत्वपूर्ण घटक के रूप में आंखों की सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाने वाले चश्मे को संक्रमण मुक्त करने और उसके दोबारा उपयोग करने के संबंध में एक परामर्श जारी किया है। इसमें कहा गया है कि भारतीय मानक ब्यूरो के निर्देशों के अनुसार चश्मे को उचित तरीके से विषाणु रहित करने के बाद दोबारा उपयोग किया जा सकता है।
गुजरात में पंचगव्य से बनाई गई कोविड 19 की आयुर्वेदिक दवा का क्लिनिकल परीक्षण राजकोट से शुरू होगा। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर वल्लभ कथीरिया ने कहा है कि एलोपैथिक दवा के परीक्षण के लिए निर्धारित नियमों का पालन करते हुए इस आयुर्वेदिक दवा का क्लिनिकल परीक्षण शीघ्र शुरू होगा। उन्होंने कहा कि पंचगव्य दवा के असर के बारे में सदियों से भारत में लोगों को पता है, लेकिन आधुनिक वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य में इसे स्थापित किया जाना बाकी है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि आज जब विश्व कोविड 19 की दवा ढूंढने के लिए संघर्ष कर रहा है, इस बात की संभावना है कि पंचगव्य दवा इस बीमारी से उबरने में असरदार साबित हो सकती है।
गायों से प्राप्त पांच मुख्य उत्पाद दूध, मक्खन, घी, गोबर और गौमूत्र का वेदों में भी पंचगव्य के रूप में उल्लेख किया गया है। अब इन पांच तत्वों के नैदानिक परीक्षण से कोविड 19 के उपचार में इसको दवाई के रूप में प्रमाणित करने में मदद मिलेगी। भारत में यह पहली बार है कि किसी भी आयुर्वेद दवा के क्लिनिकल परीक्षण को अंजाम दिया जाएगा। राजकोट के बाद इस पंचगव्य चिकित्सा का सूरत और अहमदाबाद में भी नैदानिक परीक्षण किया जाएगा। विशेषज्ञों के अनुसार क्लिनिकल परीक्षण की सफलता के बाद कोविड 19 के उपचार में आयुर्वेद को एक बड़ी सफलता मिलने की उम्मीद है। योगेश पंड्या, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
कर्नाटका सरकार शीघ्र ही अपने सभी नागरिकों का स्वास्थ्य डेटाबेस तैयार करने की योजना शुरू करेगी। ये अपने आप में एक अनूठी पहल है जिसके माध्यम से कर्नाटका राज्य स्वास्थ्य रजिस्टर में सभी नागरिकों का वास्तविक और प्रमाणीकृत स्वास्थ्य डेटा रखा जाएगा। चिकित्सा शिक्षा मंत्री सुधाकर ने बताया कि ये परियोजना प्रायोगिक तौर पर पहले चिक्कबलपुर जिले में लागू की जाएगी। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार सभी नागरिकों को विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सुविधा देने के लिए प्रतिबद्ध है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि कोविड 19 के अनुभव से एक मजबूत और वास्तविक जन स्वास्थ्य डेटा रखने की आवश्यकता महसूस हुई। उन्होंने कहा कि सरकार राज्य के सभी साढ़े छह करोड़ नागरिकों का सर्वेक्षण कराएगी, जिसमें प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के कर्मचारियों, शिक्षा विभाग के कर्मचारियों और आशा कार्यकर्ताओं का सहयोग लिया जाएगा।
अरुणाचल प्रदेश में कोविड 19 से एक और व्यक्ति के संक्रमित होने के साथ ही रोगियों की संख्या तीन हो गई है। मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने एक ट्वीट संदेश में बताया कि कल रात एक और पॉजिटिव मामला सामने आया है। जम्मू कश्मीर के कुलगाम जिले में कल कोविड 19 के 27 नए मामलों का पता चला है। इन्हें मिलाकर जिले में कोरोना मरीजों की संख्या 255 हो गई है। इनमें से 26 लोग उपचार के बाद स्वस्थ हो चुके हैं। केंद्र शासित प्रदेश में कुलगाम कोरोना से सबसे ज्यादा प्रभावित जिला है। यहां कोरोना से चार लोगों की मृत्यु भी हुई है। आंध्र प्रदेश में पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड 19 के चौवन और मामले सामने आए हैं। राज्य के विभिन्न अस्पतालों से 45 लोगों को उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई है। आंध्र प्रदेश में अब तक कुल 2,841 लोग इस वायरस से संक्रमित हुए हैं और लगभग एक लोग स्वस्थ हो चुके हैं। लगभग 824 लोगों का इलाज चल रहा है।
केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के बापूधाम कॉलोनी में छह लोग कोविड 19 से संक्रमित पाए गए। इसके साथ ही संक्रमितों की संख्या दो सौ अट्ठासी हो गई है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि इनमें से 216 लोग बापूधाम कॉलोनी के हैं। सत्तानवे संक्रमित व्यक्तियों का इलाज चल रहा है। नगालैंड में कोविड 19 के आज नौ और नए मामले सामने आने के बाद संक्रमित लोगों की संख्या 18 हो गई है। दीमापुर में 12, कोहिमा में पांच और एक सुत्स्यांग में है।
पूर्णबंदी के दौरान नियमित कक्षाओं में आ रही बाधाओं को देखते हुए त्रिची के राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान के कंप्यूटर विभाग ने ऑनलाइन पढ़ाई के बारे में वेब आधारित कई कार्यशालाओं का आयोजन किया है। इस श्रृंखला की पहली कार्यशाला में बेंगलुरु के महारानी लक्ष्मी अम्मन्नी महिला महाविद्यालय की 50 शिक्षिकाएँ भाग ले रही हैं। इन कार्यशालाओं में ऑनलाइन शिक्षा से संबंधित विभिन्न जानकारियाँ उपलब्ध कराई जा रही हैं। भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि पूरा देश कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई में एकजुट है और पार्टी कार्यकर्ता संकट की इस घड़ी में लोगों की सेवा कर रहे हैं। नई दिल्ली में आज डिजिटल संवाददाता सम्मेलन में पार्टी महासचिव भूपेन्द्र यादव ने कहा कि भाजपा कार्यकर्ता देश भर में जरूरतमंद लोगों को भोजन उपलब्ध कराने का अभियान चला रहे हैं। उन्होंने कहा कि अभियान के तहत 19 करोड़ से ज्यादा लोगों को तैयार भोजन उपलब्ध कराया गया है और 4 करोड़ से अधिक लोगों को सूखा राशन दिया गया है। पार्टी कार्यकर्ताओं ने देश भर में पांच करोड़ मास्क वितरित किए हैं। श्री यादव ने यह भी कहा कि पार्टी ने कोरोना योद्धाओं को बूथ लेवल पर धन्यवाद दिया है और 12 लाख से ज्यादा बूथों में हस्ताक्षर युक्त धन्यवाद ज्ञापन अभियान चलाया गया। श्री यादव ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल की पहली सालगिरह मनाने के लिए भाजपा तैयार है और वो देश भर में वर्चुअल रैली करेगी। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा इस मौके पर कार्यकर्ताओं को फेसबुक लाइव के जरिए संबोधित करेंगे।
कोविड 19 के विशेष कार्यक्रम में आकाशवाणी समाचार से बातचीत करते हुए वरिष्ठ चिकित्सा विशेषज्ञ डॉक्टर माला श्रीवास्तव ने कहा है कि जिनमें संक्रमण के लक्षण नहीं दिखते उन्हें पहचानना मुश्किल है और ये संक्रमण के बढ़ते मरीजों की संख्या का एक मुख्य कारण है।
ये संक्रमण तेजी से इसलिए फैल रहा है क्योंकि इसमें कई पेशेंट्स जो होते हैं असिम्प्टोमेटिक कैरियर्स होते हैं, जिनको पता भी नहीं होता कि उनको संक्रमण है, वो कोरोना पॉजिटिव होते हैं और वो बीमारी फैलाते हैं। तो ऐसे लोगों को पहचानना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि हम सब पेशेंट्स का टेस्ट तो कराते नहीं हैं, इसीलिए ये बीमारी थोड़ा सा फैल रही है। हमें सावधानी बरतनी होगी, यूनिवर्सल प्रिकॉशन जिसको कहते हैं वो करना पड़ेगा, तभी हम इस संक्रमण को रोक सकेंगे।
डॉक्टर श्रीवास्तव ने गर्भवती महिलाओं को सलाह दी है कि वे बेहद सावधान रहें और हर तरह से जरूरी एहतियाती उपाय करें।
जो गर्भवती महिलाएँ होते हैं उनकी इम्यूनिटी वैसे ही थोड़ी सी कम होती है, तो उन लोग को ज्यादा से ज्यादा अपने घरों में रहना चाहिए। इवन घर में भी सबसे बहुत मिलकर नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा अलग थलग सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखना चाहिए। उनके परिवार में जो बाहर जाते हैं उनसे थोड़ा सा दूरी बनाकर रखने में ही उनकी भलाई है। अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे और अपने डॉक्टर से फोन पर या वर्चुअल मीटिंग पर अपना संपर्क जरूर बनाकर रखेंगे।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग विशेषज्ञों की राय श्रृंखला में कोविड 19 महामारी के बारे में वरिष्ठ चिकित्सकों की राय प्रसारित करता है। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स में एनेस्थीसिया विभाग की डॉक्टर एस राजेश्वरी ने लोगों को घर में रहने और स्वच्छता बनाए रखने की सलाह दी।
We have seen that there is a severe shortage of ICU facilities in the most developed of countries. And in order that we do not face the same calamity in our country, it is vital that we do not stress the health system by becoming more sick and bringing more patients. And for this, I urge that you must stay at home and must maintain hand hygiene to reduce the number of patients coming into the hospital.
AIIMS के ही प्रोफेसर डॉक्टर पूर्वा माथुर ने बताया कि इस वायरस के फैलाव को रोकने के लिए सुरक्षित दूरी बहुत महत्वपूर्ण है।
The coronavirus spreads by droplets when a person coughs or sneezes. These droplets do not travel beyond 1 meter and that is why it's important to maintain social distancing.
पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर ने लोगों से सरकार के दिशा निर्देशों का पालन करने की अपील की है।
आज पहला लैंड क्रॉसिंग है। आज पहला लैंड क्रॉसिंग है।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग आज अपने फोन इन कार्यक्रम में कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित करेगा। ये कार्यक्रम रात नौ बजकर पच्चीस मिनट से एफएम गोल्ड और अतिरिक्त मीटरों पर सुना जा सकता है। श्रोता स्टूडियो में सीधे फोन कर विशेषज्ञों से सवाल पूछ सकते हैं। नंबर है शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 चार। हमारा टोल फ्री नंबर है एक आठ शून्य शून्य एक एक पांच सात छह सात। नंबर एक बार फिर सुन लीजिए, शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 और एक आठ शून्य शून्य एक एक पांच सात छह सात। हैशटैग आस्क एआईआर का इस्तेमाल कर Twitter handle at AIR news alert से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। कार्यक्रम हमारी website news on AIR dot com और हमारे YouTube channel news on AIR official पर भी उपलब्ध रहेगा। Mobile app news on AIR पर भी अपडेट लिए जा सकते हैं।
ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं। ये आकाशवाणी है। आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में सुरक्षा बलों ने कार बम विस्फोट का एक बड़ा प्रयास विफल किया। झारखंड में पुलिस के साथ मुठभेड़ में तीन कट्टर नक्सली मारे गए।
प्रधानमंत्री किसान योजना के अंतर्गत पिछले दो महीनों में साढ़े नौ करोड़ से अधिक किसानों को उन्नीस हजार करोड़ रुपए वितरित किए गए। वंदे भारत मिशन के तहत फंसे भारतीयों को सड़क मार्ग से निकालने का काम शुरू, बांग्लादेश से करीब 230 भारतीय स्वदेश रवाना। और राजस्थान, पंजाब, गुजरात और मध्य प्रदेश में टिड्डी रोकथाम अभियान तेज किया गया। वंदे भारत अभियान के तहत विदेशों में फंसे भारतीयों को सड़क मार्ग से स्वदेश लाने का काम आज से शुरू हो गया है। बांग्लादेश में फंसे 230 भारतीय आज सुबह सड़क मार्ग से त्रिपुरा, असम और मेघालय के लिए रवाना हुए। इनमें से 125 भारतीयों का दल बांग्लादेश की सीमा पर अखौरा से अगरतला के लिए रवाना हुआ। बांग्लादेश में भारत के उच्चायुक्त रीवा गांगुली दास ने इनको अखौरा से रवाना किया।
आज पहला लैंड क्रॉसिंग है उन भारतीय नागरिकों के लिए जो कि कोरोना की वजह से बांग्लादेश में अटक गए थे। आज तीन जगह से क्रॉसिंग हो रही है। आसाम, करीमगंज के करीब एक लैंड बॉर्डर, एक कस्टम स्टेशन है श्यावला सुतरकंडी, तामाबिल डॉकी और यहाँ अगरतला अखौड़ा से अबाउट 230 के करीब लोग आज मूव करेंगे।
स्वदेश लौटने वाले भारतीयों ने भारत सरकार और बांग्लादेश स्थित भारतीय उच्चायोग का धन्यवाद किया।
मेरा नाम संजय सेनगुप्ता है। मैं बहुत देर से ढाका है।
प्रसार भारती संवाददाता से बातचीत में गांगुली ने बताया कि वंदे भारत अभियान के तहत 1700 से ज्यादा भारतीयों को बांग्लादेश से स्वदेश लाया जा चुका है। इस महीने की आठ तारीख को ढाका से शुरू हुई उड़ानों के जरिए बड़ी संख्या में भारतीयों को दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और श्रीनगर लाया गया।
झारखंड में आज सवेरे एयर एशिया की उड़ान से एक प्रवासी और मजदूर मुंबई से रांची के बिरसा मुंडा हवाई अड्डे पहुंचे। चार्टर्ड एयर एशिया की इस उड़ान का पूरा खर्चा बेंगलुरु के नेशनल लॉ स्कूल द्वारा उठाया गया है।
समाज के लिए एक मिसाल कायम करते हुए नेशनल लॉ स्कूल बैंगलोर के पूर्व छात्रों द्वारा किए गए अथक प्रयासों के कारण प्रवासियों और मजदूरों को मुंबई से अपने प्रदेश झारखंड लौटने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। पूर्ववर्ती छात्रों ने एक दिन से भी कम समय में एयर एशिया की पूरी तरह से चार्टर्ड हवाई उड़ान के लिए धन जुटाया और मुंबई में फंसे प्रवासियों की दुर्दशा को देखते हुए मुंबई शहर से झारखंड के प्रवासियों की वापसी की व्यवस्था की। प्रवासियों के लिए उड़ान के आयोजन में आईआईटी बॉम्बे के छात्रों और बॉम्बे कोविड एक्शन नेटवर्क द्वारा भी सहायता प्राप्त की गई। सभी प्रवासियों और मजदूरों की हवाई अड्डे पर मेडिकल जांच की गई और उन्हें बसों के माध्यम से उनके संबंधित गृह जिलों में भेज दिया गया। आकाशवाणी समाचार के लिए मैं रांची से शिल्पी।
विजयवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पिछले कुछ दिनों से विदेश और देश के अन्य हिस्सों से लोगों का आना जाना जारी है। बेंगलुरु से स्पाइस जेट की एक उड़ान आज सुबह बयासी यात्रियों के साथ विजयवाड़ा पहुँची और इकहत्तर यात्रियों को लेकर गई। दूसरी उड़ान बेंगलुरु से सत्तर यात्रियों को लेकर आई और उनहत्तर यात्रियों के साथ रवाना हुई। विजयवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से कल पाँच उड़ानें संचालित हुईं।
पश्चिम बंगाल में कोलकाता के नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से आज सवेरे घरेलू उड़ानों का परिचालन शुरू हो गया। सिलीगुड़ी में बागडोगरा और पश्चिमी बर्धमान ज़िले में अंडाल हवाई अड्डे से भी आज उड़ानें शुरू हो रही हैं।
राज्य सरकार ने सभी घरेलू उड़ानों के यात्रियों के लिए परामर्श जारी किया है। दस सूत्रीय दिशा निर्देशों में कहा गया है कि जिन यात्रियों में कोविड का कोई लक्षण नहीं होगा उन्हें हवाई अड्डे से बाहर जाने की अनुमति होगी, परंतु उन्हें चौदह दिन तक अपने स्वास्थ्य की स्वयं निगरानी रखनी होगी। यदि किसी यात्री में कोविड के लक्षण मिले तो उसे उसकी जानकारी स्थानीय अस्पताल को देनी होगी। सभी यात्रियों से कोविड नाइन्टीन परीक्षण के लिए नमूने लिए जाएंगे। विमान पहुंचने पर सभी यात्रियों को अपने स्वास्थ्य की स्थिति के बारे में स्वयं घोषणा करनी होगी। कोलकाता से अरिजीत चक्रवर्ती की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से मैं शशि भूषण त्रिपाठी।
रेलवे ने श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियों के ज़रिए 48 लाख यात्रियों को उनके गृह राज्यों को भेजा है। रेल मंत्रालय ने बताया है कि पिछले 26 दिनों में देश के विभिन्न राज्यों में 3,543 श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियाँ चलाई गईं।
लॉकडाउन के कारण देश भर में विभिन्न जगहों पर फंसे हुए मजदूरों के अलावा अन्य लोगों को उनके गृह राज्य पहुंचाने के लिए पहली मई से ये श्रमिक विशेष रेलगाड़ियां चलाई जा रही हैं। गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब, उत्तर प्रदेश और बिहार से सबसे अधिक रेलगाड़ियां चलाई गई हैं। वहीं सबसे अधिक एक हजार तीन सौ बानवे रेलगाड़ियों के माध्यम से प्रवासी मजदूरों को उत्तर प्रदेश पहुंचाया गया, जबकि एक हजार एक सौ तेईस रेलगाड़ियों के माध्यम से बिहार और एक सौ छप्पन रेलगाड़ी के द्वारा प्रवासी मजदूरों को झारखंड पहुंचाया गया। इन रेलगाड़ियों में सफर करने वाले यात्रियों से कोई किराया नहीं लिया जा रहा। किराए का पचासी प्रतिशत हिस्सा रेल मंत्रालय और पंद्रह प्रतिशत राज्य सरकारें दे रही हैं। वहीं रेलगाड़ी में यात्रा करने वाले लोगों को आईआरसीटीसी की तरफ से अठहत्तर लाख भोजन के पैकेट और एक करोड़ से अधिक पानी की बोतल मुफ्त में वितरित किया गया। इन रेलगाड़ियों के अलावा रेलवे द्वारा पंद्रह जोड़ी एसी रेलगाड़ियां भी चलाई जा रही हैं। वहीं पहली जून से 200 अतिरिक्त रेलगाड़ियां भी चलाई जाएंगी। दीपेंद्र कुमार, आकाशवाणी समाचार।
महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने आज बताया कि विभिन्न राज्यों में नौ लाख बयासी हजार प्रवासी मजदूर भेजे गए हैं। श्री देशमुख ने कहा कि कम से कम छह सौ छियानवे विशेष रेलगाड़ियाँ इन मजदूरों को विभिन्न राज्यों उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान और कर्नाटक में ले जाने के लिए चली हैं। हमारी संवाददाता ने बताया है कि कोरोना वायरस के मद्देनजर किसानों की सहूलियत के लिए विभिन्न किसान समूह खेती में इस्तेमाल होने वाली सामग्री को किसानों तक पहुँचा रहे हैं।
महाराष्ट्र के विभिन्न हिस्सों में किसान समूह आने वाले मौसम के लिए सीधे खेतों में कृषि उत्पाद देने के लिए काम कर रहे हैं। इस बारे में एक अच्छी पहल रखते हुए महाराष्ट्र के अकोला जिले के कुछ किसान समूह इस उपक्रम का केंद्र बिंदु बने हैं। तक जिले में दो सौ तिरपन किसान समूह ने दो हजार सात सौ तैंतीस टन फर्टिलाइजर, जिसकी कीमत पाँच चार करोड़ इक्यावन लाख है, वो ग्यारह हजार दो सौ बासठ किसानों को वितरित किए हैं। साथ ही पैंसठ लाख रुपए कीमत के आठ हजार नौ सौ सत्ताईस क्विंटल कृषि बीजों का भी वितरण इसी तरह हुआ है। साथ ही कुल ग्यारह करोड़ सत्रह लाख रुपयों के कृषि आदानों को सीधे खेतों तक पहुंचाया गया है। अकोला पीटीसी विशाल बोर से मिली जानकारी के साथ मैं निवेदिता, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
महाराष्ट्र में साढ़े चार सौ किलोमीटर लंबी सड़कों के सुधार के लिए एशियाई विकास बैंक 177 मिलियन डॉलर का कर्ज उपलब्ध कराएगा। इन सड़कों में सात जिलों में स्थित ग्यारह राज्य राजमार्ग शामिल हैं। इस ऋण समझौते पर भारत की तरफ से केंद्रीय वित्त मंत्रालय में अपर सचिव समीर खरे और एशियाई विकास बैंक की तरफ से बैंक के भारत स्थित निदेशक केनिची योकोयामा ने हस्ताक्षर किए हैं।
ये समाचार हमारी website news on A I R dot com और हमारे mobile app news on A I R slash Hindi पर भी उपलब्ध हैं। Dopahar Samachar में आपका फिर स्वागत है। देश के पश्चिम और पश्चिमोत्तर भारत के बड़े हिस्से में टिड्डियों के प्रकोप से निपटने के लिए कृषि और किसान कल्याण विभाग ने राजस्थान, पंजाब, गुजरात और मध्य प्रदेश में टिड्डी रोकथाम अभियान तेज कर दिया है। प्रभावित राज्यों में जिला प्रशासन और कृषि निगरानी इकाइयों ने 200 क्षेत्रीय टिड्डी निरोधक कार्यालय खोले हैं। इन कार्यालयों में तालमेल के साथ सर्वेक्षण और नियंत्रण अभियान भी चल रहा है। गुजरात में पारंपरिक उपायों के अतिरिक्त बड़ी मात्रा में कीटनाशकों का छिड़काव किया जा रहा है। राज्य के उत्तरी जिलों में मुख्य रूप से टिड्डियों का आक्रमण हुआ है। राज्य के कृषि विभाग ने बताया है कि बनासकांठा, कच्छ और जामनगर जिलों समेत पाकिस्तान की सीमा से लगने वाले क्षेत्रों में विशेष सतर्कता बरती जा रही है।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज विनायक दामोदर सावरकर की जयंती पर श्रद्धांजलि दी। ट्वीट संदेश में श्री नायडू ने कहा कि वीर सावरकर एक बहुआयामी व्यक्तित्व, स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक, अद्वितीय लेखक और राजनीतिक विचारक थे। प्रधानमंत्री ने ट्वीट संदेश में कहा कि वीर सावरकर की बहादुरी, स्वतंत्रता आंदोलन और समाज सुधार में अग्रणी योगदान हमेशा याद किया जाएगा। एक ट्वीट संदेश में श्री जावड़ेकर ने कहा कि वीर सावरकर महान देशभक्त और अद्भुत लेखक थे।
और अब एक नजर आज के मौसम पर। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बादल छाए हुए हैं, हल्की बारिश की संभावना है। न्यूनतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम 43 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। मुंबई में आंशिक रूप से बादल छाए रहे हैं। न्यूनतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। दक्षिण में चेन्नई में भी कहीं कहीं बादल छाए हुए हैं। तापमान 30 डिग्री से 36 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। कोलकाता में आंशिक रूप से बादल छाए रहने के साथ बिजली कड़कने की संभावना है। न्यूनतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम 34 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। उत्तर में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में न्यूनतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम 28 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। यहां आंशिक रूप से बादल छाए हुए हैं। बारिश या धूल भरी आंधी चलने की संभावना है। गिलगित में तापमान 13 और 36 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। यहां आसमान साफ है। मुजफ्फराबाद में आमतौर पर आसमान साफ रहेगा। शाम में कहीं कहीं बादल छाए रहेंगे। न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस रहेगा। असम में मौसम में सुधार होने से बाढ़ की स्थिति थोड़ी बेहतर हुई है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया है कि कुछ स्थानों पर जल स्तर कम हुआ है। राज्य के 11 जिलों के दो लाख बहत्तर हजार लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कल गुवाहाटी में विभिन्न विभागों के उच्च अधिकारियों के साथ स्थिति की समीक्षा की। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा पहली जुलाई से आयोजित होने वाली दसवीं और बारहवीं की लंबित परीक्षाओं में बैठने वाले विद्यार्थियों को एक बड़ी राहत दी गई है। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान जो छात्र दूसरे राज्य या जिले में चले गए हैं, वे वहीं से इन परीक्षाओं में शामिल हो सकते हैं।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। जम्मू कश्मीर के पुलवामा जिले में सुरक्षा बलों ने कार बम विस्फोट का एक बड़ा प्रयास विफल किया। झारखंड में पुलिस के साथ मुठभेड़ में तीन कट्टर नक्सली मारे गए। प्रधानमंत्री किसान योजना के अंतर्गत पिछले दो महीनों में साढ़े नौ करोड़ से अधिक किसानों को उन्नीस हजार करोड़ रुपए वितरित किए गए। वंदे भारत मिशन के तहत फंसे भारतीयों को सड़क मार्ग से निकालने का काम शुरू। बांग्लादेश से करीब 230 भारतीय स्वदेश रवाना। और राजस्थान, पंजाब, गुजरात और मध्य प्रदेश में टिड्डी रोकथाम अभियान तेज किया गया। इसके साथ ही Dopahar Samachar का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।